है दोस्तों अगर आपका भी चैनल सस्पेंट हो चुका है तो आपके पास ऐसा एक मेल आया हुगा यूटूब की तरफ से तो आपको उस मेल को ओपन कर लेना है और यहां पर आपको नीचे की साइड में दिस फॉर्म बिलू कलर में लिखा दिखाई दे रहा हुगा तो उस प अपका राउजर पर रीडारेक्ट हो जाएगा या आपका जो ब्राउजर है मुवाइल का ब्राउजर होता है और इस पर भी रिडारेक्ट हो जाएगा तो यहां पर कुछ ऐसा इंटरफेस आपका यूटूब चैनल ठाव किस पर साइन किस Gmail पर sign था मतलब किस Gmail पर create था तो वो वाली Gmail आपको यहाँ पर डालना है तो चलिए जो आपका Gmail है वो डाल देना है और यहाँ पर आपको full name में अपना YouTube का YouTube का नाम भी डाल सकते हैं या अपना खुद का नाम भी डाल सकते हैं तो चलिए मैं अपनी YouTube चैनल का नाम डाल देता हूं यह मेरा पहला चैनल था जो डिलीट हो चुका था copyright strike की बज़ए से तो यहाँ पर आपको email address we can use to contact you तो वो Gmail डालनी है अगर Gmail आपको डालनी है जिससे YouTube आपको contact कर सके तो वो अपनी Gmail है वो यहाँ पर डाल देना है और यो URL आपना चैनल का URL है copy करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है जो आपको suspend channel था तो अब यहाँ पर आपको problem बतानी है कि हमारा चैनल है क्यों suspend हुआ है कब suspend हुआ है जो आपकी problem है वो यहाँ पर आपको बतानी है तो आपको क्या करना है? सम्मिट कर देना है यहाँ पर जो सारा मैंने लिखा है तो वो आपको discussion में मिल जाएगा बहाँ से आप copy करके अपने home में फिल कर सकते हैं तो आपको क्या करना है? अपने जो home है वो complete हो चुका है और आपको submit उसको कर देना है सम्मिट करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ ऐसा interface होगा योर इमेल है भी sent तो आपका इमेल है वो sent हो चुका है अब कुछ देरबाद आपको एक mail आएगा thanks for contact your google account team तो यहाँ पर आपको यहाँ पर धन्नवाद दे रहा है google तो अब आपके कुछ देरबाद एक gmail आपको पास एक mail आएगा वो बताएगा चलिए अपन जो mail है हमारा आ चुका है अब वो मेल आपको मैं open करके बता देता हूं तो YouTube की तरफ से यहाँ पर एक mail आ चुका है thank you for contacting तो यह thank you कर रहा है contact करने के लिए अपना जो चैनल है वो रिव्यू करके आपको बताएंगे जल्द आपको एक mail आएगा चलिए दूस्तों अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो comment में पूछ लेना और Instagram पर मुझे DM करके भी पूछ सकते हैं आपको बताएंगे